सो ये है CMF by Nothing neckbands Pro जो अभी अभी लॉन्च हुए हैं। आज के इस वीडियो में इसे डिटेल में रिव्यू करेंगे, साथ ही इसकी एग्जैक्ट ऑडियो और लाइव ANC test भी करके दिखाऊंगा, क्योंकि अंडर 2000 में 50 dB active noise cancellation के साथ आने वाले सिर्फ यही नेकबैंड्स है। इसके अलावा बाकी कोई नेकबैंड्स आपको 50 dB ANC का फीचर ऑफर नहीं करता। वैसे इसकी प्राइस 2000 रुपीज़ होने वाली है, बट लॉन्चिंग के टाइम 1800 में परचेस कर सकते हो और मैंने भी इसको 1800 में ही परचेस किया है। वैसे इसका direct competition Realme Buds Wireless 3 और OnePlus Bullet G2 ANC के साथ होने वाला है। उन दोनों को ही मैंने ऑलरेडी रिव्यू किया है, वो वीडियो तो आपको इस चैनल पर मिल जाएंगी। साथ ही इन दोनों के साथ इसका कंपैरिजन वीडियो भी आपको जल्दी ही मिल जाएगा। तो क्या 2000 रुपये के अंदर नथिंग नेकबैंड्स प्रो को परचेस करना चाहिए और क्या ये अपनी प्राइस को जस्टिफाई करते हैं? इन्हीं सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। So my name is Ashish and let's start the video. शुरुआत करते हैं इसकी एक क्विक अनबॉक्सिंग से। तो सिंपल से इसका बॉक्स है जैसा Realme और OnePlus में देखने को मिलता है। इसके पीछे इसके कुछ हाईलाइटेड फीचर्स दिए गए हैं जिन्हें हम आगे डिटेल में चेक करेंगे। बॉक्स को ओपन करते ही सबसे पहले हमें मिलते हैं नेक बैंड्स, उसके बाद एक यूजर मैनुअल और दो extra pairs of ear tips. इसमें आपको कोई भी चार्जिंग केबल नहीं मिलेगी। अब बात करते हैं इसके लुक्स, डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की। सो फर्स्ट इंप्रेशन में दिखने में काफ़ी प्रीमियम लगते हैं, डिजाइन भी काफ़ी यूनिक और स्टाइलिश है। नेकबैंड्स की थिकनेस काफ़ी कम है लेकिन क्वालिटी अच्छी है। इसमें आपको मैग्नेटिक ऑन ऑफ वाले ईयर टिप्स मिलेंगे जो looking wise same Realme Buds Wireless 3 की तरह लगते हैं। इसके अलावा वायर की क्वालिटी भी अच्छी है। अगर कमांड मॉड्यूल और बैटरी मॉड्यूल की बात करें तो लेफ्ट साइड में आपको कोई भी बटन नहीं मिलता। राइट साइड में यहाँ पर आपको एक स्मार्ट डायल मिलेगा जिससे आप वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हो। साथ ही एक फंक्शन बटन की तरह भी काम करता है जिसमें प्ले पॉज और कॉल पिकअप एंड रिजेक्ट भी कर सकते हो। तो ये इसकी सबसे यूनिक बात है। इसके अलावा यहाँ पर एक USB type C charging port और एक रीसेट बटन मिलता है जो अगेन किसी भी नेकबैंड्स में आपको देखने को नहीं मिलता। इसमें IP55 dust and water resistant rating मिलेगी, सो नॉर्मल पानी वगैरह में भी इसको यूज कर सकते हो। देखो लुक्स, डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी प्राइस के हिसाब से टॉप नॉच है। पर्सनली मुझे इसका डिजाइन काफी बेस्ट लगा। सो ओवरऑल इसके लुक्स, डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी को मैं दूंगा 4.5 आउट ऑफ 5 स्टार। अब एक बार जल्दी से इसके ऑन पेपर स्पेसिफिकेशन और फीचर्स को भी देख लेते हैं। तो ये 13.6 mm के बड़े sound drivers, AAC and SBC audio codec, Bluetooth version 5.3, dual device pairing, Google fast pair, magnetic on off, 5 microphones with environmental noise cancellation, active noise cancellation up to 50 dB noise reduction, voice resistant IP55 dust and water resistant rating, dedicated gaming mode, button control with smart dial, USB type C fast charging support जिसमें सिर्फ 10 मिनट से 18 आवर्स का प्लेबैक टाइम और ओवरऑल 37 आवर्स की बैटरी बैकअप मिलेगी। देखो अंडर 2000 में अभी तक के सबसे बेस्ट फीचर्स वाले नेकबैंड्स Realme Buds Wireless 3 थे, लेकिन उनसे भी बेटर एक्टिव नॉइस कैंसलेशन और 5 माइक्रोफोन का सेटअप इसमें मिलता है। सो फीचर्स के मामले में Realme Buds Wireless 3 से स्लाइटली बेटर है। तो ओवरऑल इसके ऑन पेपर स्पेसिफिकेशन और फीचर्स को मैं दूंगा 5 आउट ऑफ 5 स्टार।
अब बात करते हैं इसकी एप्लीकेशन सपोर्ट की। तो नथिंग एक्स एप्लीकेशन का सपोर्ट इसमें आपको मिलेगा। सबसे पहले आप यहाँ पर neckband की बैटरी परसेंटेज को देख सकते हो। यहाँ पर स्पेशल ऑडियो इफेक्ट्स को ऑन ऑफ करने का ऑप्शन मिलेगा। इक्वलाइजर में आपको 4 इक्वलाइजर मोड्स मिलते हैं, साथ ही कस्टम इक्वलाइजर का ऑप्शन भी इसमें आपको मिल जाएगा। उसके बाद कंट्रोल्स में आप Smart Dial के फंक्शन को अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। नॉइस कंट्रोल में आपको एक्टिव नॉइस कैंसलेशन और ट्रांसपेरेंसी मोड में स्विच करने के ऑप्शंस मिलेंगे। साथ ही नॉइस कैंसलेशन में भी 4 मोड्स मिलते हैं जिन्हें हम आगे टेस्ट करेंगे। यहाँ पर आपको अल्ट्रा बेस का भी ऑप्शन मिलेगा जिसमें आप बेस लेवल को अपने हिसाब से इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हो। उसके बाद सेटिंग में सबसे पहला ऑप्शन है नो लैग मोड यानी गेमिंग मोड का, और यहाँ पर dual device connection, find my earbuds और फर्मवेयर अपडेट जैसे फीचर्स मिलेंगे। सो ये था इसके एप्लीकेशन का कंप्लीट यूजर इंटरफेस। इसमें आपको कस्टमाइजेशन के बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। सो ओवरऑल इसके एप्लीकेशन सपोर्ट को मैं दूंगा 4.5 आउट ऑफ 5 स्टार। अब बात करते हैं इसकी माइक क्वालिटी और एक्टिव नॉइस कैंसलेशन की। सबसे पहले इसके माइक्रोफोन के ऑडियो सैंपल सुन लो।
अभी जो आवाज़ आप सुन रहे हो nothing neckband pro के माइक्रोफोन से इंडोर कंडीशन में रिकॉर्ड हो रही है, तो कुछ इस तरह की माइक क्वालिटी आपको इंडोर कंडीशन में मिलेगी। तो ये माइक क्वालिटी टेस्ट है nothing neckband pro की। अभी हम आउटडोर्स में इसकी माइक क्वालिटी को चेक कर रहे हैं, तो कुछ इस तरह की माइक क्वालिटी आपको आउटडोर कंडीशन में मिलेगी।
देखो 5 माइक्रोफोन के साथ आने वाले अंडर 2000 में सिर्फ यही नेक बैंड्स है। सो यहाँ पर कॉलिंग में आपको कोई भी इशू नहीं आने वाला। इंडोर्स हो या फिर आउटडोर्स, परफेक्ट कॉलिंग आप इसमें कर सकते हो। स्पेशली आउटडोर्स में भी कॉलिंग के लिए एक best neckband है। सो कॉलिंग के लिए मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड रहेंगे। अब बात करते हैं एक्टिव नॉइस कैंसलेशन की। तो एक बार इसके ANC test को देख लो, उसके बाद ANC के बारे में बात करेंगे। देखो जितने भी नेकबैंड्स को मैंने अभी तक यूज़ किया है उन सभी में इसका ANC मुझे सबसे बेस्ट लगा। इंडोर्स में फैन वगैरह की नॉइस को 95% तक रिड्यूस कर देते हैं। साथ ही नॉर्मल टीवी वगैरह की साउंड भी इसमें आपको नहीं आएगी। सेम ही आउटडोर्स में भी परफेक्टली वर्क करते हैं। अगर आप हेवी ट्रैफिक कंडीशन वगैरह में हो तो 70 to 80% noise को ये कैंसिल आउट कर देंगे, जो इस प्राइस में अचीव करना सबसे बड़ी बात है। सो ओवरऑल इसकी माइक क्वालिटी और स्पेशली ANC के लिए मैं दूंगा 4.7 आउट ऑफ 5 स्टार। अब बात करते हैं इसके गेमिंग परफॉर्मेंस की। तो डेडिकेटेड गेमिंग मोड का ऑप्शन इसमें है। सो देखते हैं एक्चुअल में कितनी लेटेंसी इसमें आपको मिलेगी।
सो देखो, नथिंग के फ़ोन के साथ 120 ms की लेटेंसी मिलेगी, ऐसे इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर मेंशन किया गया है। लेकिन पर्सनली मुझे 120 ms से काफ़ी कम लगी। जब आप ANC mode को ऑफ करते हो तो और भी कम लेटेंसी इसमें आपको मिलेगी। सो नॉर्मल गेमिंग के लिए सही है, लेकिन प्रोफेशनल गेमिंग के लिए मैं आपको इसको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा। सो ओवरऑल इसकी लेटेंसी और गेमिंग के लिए मैं इसको दूंगा 3.8 आउट ऑफ 5 स्टार। अब बात करते हैं इसके मेन साउंड क्वालिटी की। तो इस हाई क्वालिटी स्टीरियो माइक्रोफोन से इसकी एग्जैक्ट ऑडियो इसके डिफॉल्ट मोड में सुनाऊंगा। सबसे पहले इसके वोकल्स और बेस को टेस्ट करेंगे, उसके बाद इंस्ट्रूमेंटल प्लस वोकल्स और लास्ट में एक BGM को भी टेस्ट करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले vocal test.
You're the universe and I was revolving like a sun on my own.
The girls with their nails done now. I bet I was on your mind. Last night we fell by your side. No, you can't deny.
सो ये थी इसकी एक्चुअल साउंड टेस्ट। आपको इसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बता सकते हो। सबसे पहले बात करते हैं इसके वोकल्स की। सो वोकल्स की क्लियरिटी, इंस्ट्रूमेंटल सेपरेशन और ट्रेबल्स वगैरह सब कुछ ही टॉप नॉच है। शार्प वोकल्स आपको इसमें सुनने को मिलेंगे। साउंड की रिचनेस भी मुझे सबसे बेस्ट लगी। इसके अलावा अगर बात करें बेस की, तो OnePlus Bullet Z2 ANC के लेवल का बेस आपको इसमें मिलेगा। सबसे मेन बेस लेवल को एडजस्ट करने का ऑप्शन इसमें मिलता है। साथ ही इसके सभी इक्वलाइजर मोड भी प्रॉपरली वर्क करते हैं। इसमें कस्टम इक्वलाइजर का भी ऑप्शन है, तो अपने हिसाब से ऑडियो आउटपुट को भी ले सकते हो। तो ओवरऑल ऑडियो क्वालिटी के मामले में अंडर 2000 में अभी के सबसे बेस्ट नेक बैंड्स है। डेफिनेटली ऑडियो के लिए आप इसको कंसिडर कर सकते हो। ओवरऑल इसकी ऑडियो क्वालिटी को मैं दूंगा 4.6 आउट ऑफ 5 स्टार। अब बात करते हैं फाइनल कंक्लूजन की। तो 1800 रुपये में मैंने इसको परचेस किया है। सेम ही प्राइस में Realme Buds Wireless 3 भी आते हैं। वैसे लॉन्चिंग के बाद नॉर्मल डेज में इसकी प्राइस 2000 रुपये होने वाली है। अगर 2000 रुपये के हिसाब से भी कंसिडर करें तब भी audio quality, build quality, ANC, microphone सब कुछ ही टॉप नॉच है। इसके अलावा स्मार्ट डायल और डेडिकेटेड रीसेट बटन जैसे एक्स्ट्रा फीचर्स भी मिलते हैं। सो अंडर 2000 में एक कंप्लीट पैकेज है और मैं भी आपको अंडर 2000 में इसको ही रेकमेंड करूंगा। वैसे Realme Buds Wireless 3 के साथ इसका कंपैरिजन वीडियो आपको जल्दी ही मिल जाएगा। इसकी बेस्ट बाय लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इसको डायरेक्टली चेकआउट कर सकते हो। सो ये थे nothing neckbands pro. I hope आपके थोड़े बहुत डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। So that's it for today. मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.